Hello everyone, welcome to GovtJobKaro. आज की वीडियो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो सिलेक्शन प्रोसेस का स्टेप वन होता है, यानी कि रिटन एग्जामिनेशन लिया जाता है आपका, उसमें क्या-क्या बातें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए और क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए। अगर आप लोग भी इस इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। सो, जैसा कि आप लोगों को मैंने हमारी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि क्या कॉमन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो कि आप लोगों के पास होना चाहिए अगर आप लोग किसी भी पंजाब गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं। उसमें मैंने आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया था जिसमें नंबर वन स्टेप पे था रिटन एग्जामिनेशन। अभी तक जितनी भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई है, फिर जितनी भी नोटिफिकेशंस के बारे में मैंने videos बनाई है, उसमें एक चीज़ आपको कॉमनली देखने के लिए मिली होगी और सुनने के लिए भी मिली होगी कि सबसे मेन जो चीज़ है सिलेक्शन में आपके रिटन एग्जामिनेशन होते हैं। हालांकि अलग-अलग जॉब के लिए जो सिलेबस है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, बट दो कॉमन फैक्टर्स हैं, यानी कि दो कॉमन सब्जेक्ट हैं जो कि मोस्टली आपको हर एक जॉब में देखने के लिए मिलेंगे, जिसमें आ जाता है जीके। ऑफ कोर्स है जीके तो आपके मोस्टली जितने भी एग्जाम है उसमें मिलता ही है, तो आप लोग अभी से तैयारी कर दें कि आपकी जीके जितनी ज़्यादा स्ट्रांग हो सके उतना ज़्यादा बढ़िया है। अगर आने वाली फ्यूचर में आपकी क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग कोई जॉब वैकेंसी निकलती है पंजाब में तो आप लोग पहले से ही प्रिपेयर हो और आपका जो जीके का बेस है पूरी तरीके से स्ट्रांग बना हो, तो जीके की प्रिपरेशन आप लोग ज़रूर कीजिए। देन इंग्लिश आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए क्योंकि मोस्ट ऑफ दी जितने भी एग्जाम्स मैंने देखे हैं या फिर मैंने जितने भी उनके बारे में रिसर्च की है, पढ़े हैं, उनके लिए जो है आपकी एग्जामिनेशन में इंग्लिश सब्जेक्ट भी पूछा जाता है। तो इंग्लिश भी अगर आपकी स्ट्रांग है तो ये बहुत इजी होगा आप लोगों के लिए कि आप किसी भी अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सकें और कोई भी एग्जामिनेशन आसानी से क्रैक कर सके। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पंजाबी। जैसा कि आप लोगों को ये चीज़ मैंने बहुत बार बताई है कि अगर आप लोग पंजाब गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप लोगों को चाहिए होती है वो ये है कि आप पंजाबी पास हो, आप लोगों को पंजाबी की प्रॉपर नॉलेज हो। अगर आप लोगों को ये चीज़ें नहीं पता होंगी तो अगर किसी भी पर्टिकुलर जो जैसे कि पटवारी का एग्ज़ाम होता है, नायब तहसीलदार का एग्ज़ाम होता है, इसमें पंजाबी से रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि अप्रॉक्स टेन टू फिफ्टीन मार्क्स के होते हैं। तो इस समय क्या है आपके 15 मार्क्स लॉस हो जाएंगे अगर आप लोगों को पंजाबी नहीं आती हुई। तो अगर अग-, अभी से आप लोग इन तीनों टॉपिक्स के ऊपर, इन तीनों सब्जेक्ट के ऊपर काम करना शुरू कर देंगे तो मोस्टली आप जितने भी पंजाब गवर्नमेंट जॉब्स निकलेंगी आगे आने वाले फ्यूचर में फिर निकल रही हैं, इनके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि आप लोगों का ऑलरेडी जो मोस्ट ऑफ द बेस है वो सेट होगा।
देन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को ये बताने जा रही हूँ कि ओ एम आर शीट में आपके मोस्टली एग्जामिनेशंस लिए जाते हैं। जितने भी गवर्नमेंट जॉब्स होते हैं वो मोस्टली ओ एम आर शीट में इसीलिए लिए जाते हैं क्योंकि एम सी क्यू बेस होते हैं और इसमें जो है कंप्यूटर से आपके जो एग्जामिनेशन है वो चेक किए जाते हैं। तो हालांकि मैंने इसके रिगार्डिंग भी एक सेपरेट वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आप लोगों को ओ एम आर शीट में कैसे आपको क्या-क्या प्रोसीजर फॉलो करने हैं, क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, ये सारी बातें बताई हैं। बट फिर भी मैं आप लोगों को दोबारा एक्सप्लेन कर देती हूँ, बट स्टिल अगर आप लोग उसको अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप हमारी लास्ट वीडियो देख सकते हैं ऊपर दिए गए आई बटन के थ्रू। सो स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको ये बता दूं कि जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये है आपकी ओ एम आर शीट। तो इस तरीके से आपकी जो ओ एम आर शीट है वो बिल्कुल होती है जिसमें आपको डॉट्स दिए जाते हैं, वन टू लिखा जाता है, ए बी सी डी लिखा जाता है, यानी कि ऑप्शंस दिए जाते हैं। सेपरेट क्वेश्चन पेपर मिलता है आपको जिसे आप पढ़ते हैं और उसमें चार ऑप्शंस होते हैं आपके, जैसे कि आप लोगों को मालूम ही है हर एक एग्जामिनेशन में आपके मोस्टली जो क्वेश्चंस हैं वो एमसीक्यू बेस होते हैं। तो चार ऑप्शन आपको दिए जाते हैं, जो आपको सही लगता है क्वेश्चन का आंसर वो आप लोग मार्क करते हैं ओ एम आर शीट के ऊपर। तो हालांकि मैंने आपको हमारे लास्ट वीडियो में भी बताया था कि जो ओ एम आर शीट है उस पर आप लोग ब्लैक पेन का यूज़ करते हैं, यानी कि ब्लैक बॉल पॉइंट का यूज़ करते हैं आप। और ये इसलिए करते हैं, पूरा सर्कल आप लोग डार्क करेंगे ना, उसे हाफ डार्क करेंगे ना, उसको एकदम छोड़ देंगे ना, पूरा बाहर तक डार्क करेंगे। जितना प्रॉपर वो सर्कल दिया गया है उसको उसी तरीके से डार्क करना है, तभी वो वैलिड माना जाएगा। नहीं तो मोस्टली जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके क्वेश्चन आते यही गलत हो जाते हैं क्योंकि वो अच्छे तरीके से ओ एम आर शीट पे अपने आंसर्स करेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। सो, यही बातें थी जो कि मैंने आपको इस वीडियो के थ्रू बतानी थी। होप सो आपको अब समझ आ गई होंगी। सो, अगर आपको स्टिल कोई भी क्वेश्चन पूछना है रिटन एग्जामिनेशन के बारे में जो कि इस वीडियो के दौरान नहीं कवर हुआ है या फिर आप लोगों को नहीं समझ आया है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो, ये थी आज की हमारी लेटेस्ट वीडियो। अगर आप लोग हमारे वीडियोस के थ्रू जानना चाहते हैं लेटेस्ट से लेटेस्ट नोटिफिकेशन के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन, तो आप लोग हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे, या फिर डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू जो कि आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो thank you so much for watching this video and have a nice day.